धन तेरस पे धन की प्राप्टी के लिए ऐसे करे मा लक्षमी की पूजा देवी लक्षमी को धन की देवी माना गया है अर्थातिन की करपा सही मनुष्य को बहुत इक सुख सुईदाव की प्राप्टी होती है अनेक और अनिक गरंतों में देवी लक्षमी के संदर में वर्णन किया गया है महाभारत के रचीता महाशिरी वेद वयास लिखते हैं खुर्शा धन वद्ध अर्ताद लक्षमी धन का भावत तो मनुष्य के लिए मिरित्यू का चिन है यदि मनुष्य पर लक्षमी की करपाना हो तो इच्छाय अधूरी रह जाने से उनकी आत्मा को मुक्ती नहीं मिलती रिग वेद में शुरू सत्त से भी भगवती लक्षमी से पराथना की गई है है देवी आप दरीद्रता लक्षमी का नाश कर मेरे घर से एसमर्दी को दूर करें भर्धरी सहिंता में कहा गया है जिसके पास लक्षमी धन है वे कुलीन है वे पंडित है वही गुनी है वही सरेष्ट है वही दर्शनी है मतलब यह है कि सभी गुन लक्षमी के आख्शरित है, लक्षमी जी की करपा से ही इंसूखों की पुर्ण प्राप्ती समभ हो है मनुशेक, तो क्या देवताओं को भी अपने देवत कारिये पूर्ण करने के लिए लक्षमी की आरागना करने पड़ती है? लक्ष्मी की पूजा के नियम और साउधानिया मालक्ष्मी की पूजा सफेदिया गुलाबी वस्तर पहन कर करनी चाहिए इनकी पूजा का उत्तम समय होता है मध्धेरातरी मालक्ष्मी पर्तिकर्ति की पूजा करनी चाहिए जिसमें वे गुला भी पुष्व का विराजमान हो, साथ ही उनके हातों से धन बरस राओ, मालक्ष्मी के मंतरों का जाब, इस फटिक की माला से करने पर वे तुरंत पर भावशाली होता है, धनवान बनने के लिए विश्णु लक्ष्मी मंतर ओम ही हिरी हिरी शिरी लक्ष्मी वासु देयो नमा, मालक्ष्मी के विशेश सवरूप की शुक्रवार को पूजा करने से विशेश धन लाब की प्राप्ती होती है, वरक्ष कन्या और मकर राशी वालों के लिए धन लक्ष्मी की पूजा विशेश लाब करी होती है, मालक्ष्मी के उस सवरूप या चीत्र क के समक्ष जिसमें उनके हातों से धन गिर रहा हो घी का एक बड़ा सा दीपक जलाएं इसके बाद उनको इस समर्पित करें वही इत्र नियमित रूप से परियोग करें कितनी भी धन की समस्य और विदीवत मालक्षमी की पुजा की जाये तो धन का भाव सदैब बना रहता है मालक्षमी की परतिमा को चर्णों में प्राते एक रुपेग असिक कारपित करें